Hey friend, welcome back to my YouTube channel Mr. Dkay. And आज हम जो शेयर के बारे में बात करेंगे वो है पंजाब नेशनल बैंक। जी हाँ, आज हम बात करेंगे इसके क्वार्टर फोर रिजल्ट को लेकर। इसने जो अपना क्वार्टर फोर रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया है, तो आप देखो जो टोटल वैल्यू दी गई है इन रुपीज़ लाख में दे रखी है, लेकिन मैं आपको जो वो करोड़ में कन्वर्ट करके बताऊँगा। तो आप देखोगे अब की बार जो है टोटल रिवेन्यू या टोटल इनकम आप जिसको बोल सकते हो, जो अब की बार हुआ है वो आप देखोगे इक्कीस हज़ार पिचानवे करोड़। जी हाँ, इक्कीस हज़ार पिचानवे करोड़। प्रीवियस क्वार्टर की मैं बात करूँ तो वहाँ पर आप देखोगे बाईस हज़ार छब्बीस करोड़, यानी प्रीवियस क्वार्टर से अब की बार हमें जो इसके रिवेन्यू में गिरावट देखने को मिल रही है। अगर बात करूँ मैं इसके एक्सपेंडिचर की यानी टोटल खर्चों की, तो आप देखोगे अब की बार जो इसके एक्सपेंस रहे वो है पंद्रह हज़ार आठ सौ तीस करोड़ के। प्रीवियस क्वार्टर की हम बात करें तो वहाँ पर आप देखोगे सोलह हज़ार नौ सौ उनचास करोड़, यानी प्रीवियस क्वार्टर से अब की बार हमें जो इसके एक्सपेंडिचर में गिरावट देखने को मिली है, ये अच्छी बात है। अगर बात करें हम इसके प्रोविजनिंग की, तो आप देखोगे अब की बार जो इसकी प्रोविजनिंग रही है वो आप देख सकते हो चार हज़ार आठ सौ इक्यावन करोड़ की। प्रीवियस क्वार्टर की मैं बात करूँ तो वहाँ पर आप देखोगे तीन हज़ार तीन सौ तिरपन करोड़ की। तो प्रीवियस क्वार्टर से अब की बार हमें जो इसकी प्रोविजनिंग में जंप देखने को मिला है, ये अच्छी बात नहीं है। अब हम बात करते हैं इसके नेट प्रॉफिट की, तो आप देखोगे आफ्टर टैक्स जो इसका नेट प्रॉफिट बचा है वो है दो सौ एक करोड़। प्रीवियस क्वार्टर की हम बात करें तो वहाँ पर आप देखोगे एक हज़ार एक सौ छब्बीस करोड़, यानी कि प्रीवियस क्वार्टर से अब के बार हमें जो है बहुत ज़्यादा कम प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। इसका इतना कम प्रॉफिट क्यों बचा है? क्योंकि इसकी जो प्रोविजनिंग है अब की बार बहुत ज़्यादा है प्रीवियस क्वार्टर से। अगर बात करूं मैं इसके नेट एनपीए की, तो आप देखोगे अब की बार जो इसका एनपीए है वो है चौंतीस हज़ार नौ सौ आठ करोड़ का। प्रीवियस क्वार्टर की मैं बात करूँ तो वहाँ पर आप देखोगे तैंतीस हज़ार आठ सौ अठहत्तर करोड़ का। तो एनपीए में भी हमें जो है आपकी बार इसके जंप देखने को मिला है, आप देख सकते हो। अगर मैं बात करूँ इसके ईपीएस की यानी अर्निंग पर शेयर की, तो आप देखोगे अब की बार जो इसका ईपीएस रहा है वो अठारह पैसे, प्रीवियस क्वार्टर के में आप देखोगे एक रुपये दो पैसे। तो प्रीवियस क्वार्टर से अब की बार हमें जो इसके ईपीएस में भी गिरावट देखने को मिली है। आप देखोगे बैंक ने जो है ना डिविडेंड भी अनाउंस किया चौंसठ पैसे पर इक्विटी शेयर से। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो एक लाइक कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। And thank you for watching the video.